सभी किसान भाइयों को मेरा नमस्कार। आज हिसार में मिले एक खट्टर सरकार की जालम जाबर नीतियों के खिलाफ किसान संगठनों और किसान भाइयों को मिली विजय पर आज मैं सबको हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं देता हूं और आप सबके आगे नतमस्तक होता हूं आपके संघर्ष के आगे। पिछले हफ्ते खट्टर साहब ने और उनकी सरकार ने जानबूझकर किसानों को भड़काया, मजदूर भाइयों को भड़काया। वो सारे उद्घाटन मुख्यमंत्री चाहते तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से भी कर सकते थे, परंतु नहीं, किसानों को उत्तेजित करने के लिए हिसार में इकट्ठे करवाया, किसानों पर लाठियां चलवाई, किसानों पर गोली चलवाई, हमारी माता और बहनों के सर फोड़ दिए, किसानों के खून से हिसार की धरती लाल की। उसके बाद समझौता कर लिया और कहा कोई मुकदमा दर्ज नहीं होगा। पर जैसा भारतीय जनता पार्टी और जजप्पा करती है, पीठ दिखा दी और बाद में इरादा कत्ल के 307 के मुकदमे दर्ज कर लिए। कल फिर यही किया और आज जब किसान सारे भाई इकट्ठे हुए तो हमारे एक बुजुर्ग को अपनी जान गंवानी पड़ी, कुर्बानी देनी पड़ी। और आज आखिर में खट्टर सरकार को, दुष्यंत चौटाला की सरकार को, भाजपा जजप्पा को किसान मजदूर की ड्योढ़ी पर फिर झुकना पड़ा और किसान के सारे मुकदमे वापस भी लेने पड़े और हमारे उस बुजुर्ग के परिवार के एक सदस्य को रोजगार देने का वादा भी करना पड़ा। खट्टर साहब, दुष्यंत चौटाला जी, सबक ले लीजिए, अब भी सीख जाइए, किसान और मजदूर के आंदोलन के आगे नतमस्तक हो जाइए और तीनों काले कानून खत्म करवाइए, वरना सत्ता के सिंहासन पर बैठ नहीं पाओगे। यही वक्त की आवाज है। जय हिंद, जय किसान।